सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार EKLAVYA 4.0 BATCH में। आज हम लोग बच्चों continuity करने वाले हैं। Today we are going to complete continuity. Yes बच्चों, लिमिट्स आपने देखा था लास्ट लेक्चर में। लिमिट का लेक्चर बहुत यूजफुल है। लिमिट्स के कंसेप्ट, मैक्सिमम कंसेप्ट यहाँ पर यूज होने वाले हैं। ठीक है, फटाफट आ जाओ बच्चों, कनेक्ट हो जाओ। और आते ही पहले सेशन को लाइक कर देना चाहिए यार। आप आप लोग सेशन को लाइक नहीं करते हैं कुछ लोग, ऐसे मत करो। ओके चलो फिर continuity क्या होता है पहले उसका बेसिक देख लो। यस बच्चों, continuity ये जो चैप्टर है ये क्या कहता है? ये कहता है कि भाई कोई भी फंक्शन है वो दो चीजें होंगी, या तो वो फंक्शन कंटिन्यूअस होगा या तो वो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होगा। यस my dear, अब what is continuous, what is discontinuous? Continuous मतलब होता है लगातार बिना ब्रेक के। जैसे कोई बच्चा लगातार आठ घंटे स्टडी कर रहा है, हम बोलेंगे भाई वो कंटिन्यूअस आठ घंटे स्टडी कर रहा है। बट कोई बच्चा समझो कि एक घंटे स्टडी करता है, फिर पंद्रह बीस मिनट ब्रेक लेता है, आधा घंटा ब्रेक लेता है, फिर स्टडी करता है, फिर ब्रेक लेता है, तो वो डिसकंटिन्यूअस है। अगर हम ग्राफ की बात करें, इस तरह से कोई एक्स और वाई एक्सिस पर कोई फंक्शन दिया है इस तरह से, ओके। अब यहाँ पर समझो पॉइंट है वन टू थ्री, ये जो पॉइंट है टू पर चेक करना है, x is equal to two, ये जो पॉइंट है यहाँ पर, ओके, ये पॉइंट पर, ये पॉइंट पर ये फंक्शन जो है कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है, ऐसे क्वेश्चन होते हैं। एक फंक्शन ऐसा भी हो सकता है, यहाँ पर है और ये इस तरह से ब्रेक है, जो ये पॉइंट थ्री है, x is equal to three है, इस पॉइंट पर देखो टूट गया है, यानी यहाँ डिसकंटिन्यूटी है, यहाँ से यहाँ गया, ब्रेक हो गया, फिर आगे गया, इसको बोलते हैं डिसकंटिन्यूटी या तो नॉट कंटिन्यूअस, नॉट कंटिन्यूअस या तो डिसकंटिन्यूअस, इसको बोलते हैं कंटिन्यूअस है जहां पर कोई ब्रेक ना हो। तो ये ज्योमेट्रिकल भाषा में हो गया। continuity क्या होती है, कोई भी फंक्शन या तो कंटिन्यूअस होगा या डिसकंटिन्यूअस होगा। एकदम वेटेज ऑफ continuity, बेटा एक ही क्वेश्चन आएगा रे, दो क्वेश्चन नहीं आएगा स्वयं, एक क्वेश्चन। अभी देखो continuity की बात करेंगे, एकदम ध्यान से देखना। continuity कोई भी फंक्शन है उसकी दो वैल्यू दी होती है बच्चों इस तरह से। समझो दिया है two x plus three when x is not equal to one, और समझो यहाँ पर दिया है कि five when x is equal to one. तो इस तरह से क्वेश्चन देने का तरीका होता है, क्वेश्चन इस टाइप में होता है।
कभी कभी फंक्शन एफ एक्स दो दिया होगा, कभी कभी तीन तीन भी दिया होता है, समझ में आ रहा है, तीन तीन भी दिया होता है। तो हमें कैसे करना होता है, अगर हमको बोला कि भाई चेक करो, चेक करो कंटिन्यूअस है कि नहीं है, अगर बोलेगा कंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है, तो हम ऐसे करते हैं कि ये जो फंक्शन है इसमें जो ये x is not equal to one है, इस फंक्शन का लिमिट निकालते हैं। लिमिट x टेंड टू, ये जो वन है not equal to one one, उस फंक्शन का लिमिट, और जब x is equal to one है तब x is equal to one मतलब ये f और यहाँ पर x होता है, देखो एफ एक्स, जब x की वैल्यू वन है, जब x की वैल्यू वन है तो ये जो x है इसकी जगह पे हम वन रख देंगे। तो ये हो गया कि भाई किसी फंक्शन एफ एक्स का लिमिट और उस फंक्शन की वैल्यू सेम होगी, कब होगी, अगर कंटिन्यूअस है तो। अगर चेक करना है कंटिन्यूअस है तो हम फंक्शन की लिमिट निकालेंगे और फंक्शन की वैल्यू दोनों को कंपेयर करके देखेंगे सेम है क्या, अगर सेम है तो कंटिन्यूअस है। दूसरा तरीका, हमको बोलेगा कि भाई ये क्वेश्चन है ये कंटिन्यूअस है, इसका मतलब कि जैसे ये दो चीज होती है, देखो x is equal to one, one की जगह जीरो भी हो सकता है, टू कुछ भी हो सकता है। x is equal to one, equal to है मतलब ये फंक्शन की वैल्यू है, ये जब एफ एक्स में x की वैल्यू वन है मतलब एफ एक्स, एक्स की जगह वन है तो ये फंक्शन की वैल्यू, वैल्यू कितनी है फाइव। और जब x is not equal to one है तब ऐसे वाले फंक्शन, देखो ये दो फंक्शन है, ये इसका हम लिमिट निकालेंगे। लिमिट कैसे होगा, limit x tend to one, f x मतलब क्या, लिमिट किसका लेते हैं हमेशा याद रखना, जब x is equal to one है उसका लिमिट नहीं लेंगे, जब x is not equal to one है उसका लिमिट लेंगे। टू एक्स प्लस थ्री, ये जो फंक्शन सिलेक्ट हो गया टू एक्स प्लस थ्री और फंक्शन की वैल्यू फाइव। अगर मुझे चेक करना है तो मैं कैसे चेक करूंगा, देखो x की जगह वन रखूंगा इस तरह से, टू वन द टू, टू प्लस थ्री फाइव, दोनों सेम आ रहा है मतलब ये कंटिन्यूअस है। तो ये एक तरीका होता है, बेसिक तरीका continuity चेक करने का, या continuity दी है तो उसको शॉर्ट करने का या वैल्यू फाइंड करने के लिए, ठीक है। अब सबसे पहले ये एक तरीका हो गया, इस पे देखते हैं कोई क्वेश्चन है क्या, बाकी हम लोग लिमिट ही यूज करेंगे। ओके, अभी लिमिट के सारे तरीके आपको आना चाहिए, लिमिट के सारे तरीके आपको आना चाहिए। अभी कुछ क्वेश्चन लूंगा, एक से एक खतरनाक क्वेश्चन, अच्छे अच्छे क्वेश्चन। ओके, <clears throat> जैसे अभी मेरे पास एक क्वेश्चन है 2023 का, 2023 का क्वेश्चन है। बच्चों एकदम ध्यान लगाओ मन से, एकदम भाई एग्जाम नजदीक आ गई है, अच्छे से पढ़ाई करो। 100 मार्क्स में 95 आएगा क्या बेटा, जो डिफिकल्ट शिफ्ट होती है उसमें आता है 100 मार्क्स में 92, 93, 95 डिफिकल्ट शिफ्ट वाले में। ओके, अकाउंट नीट लिखता है ब्रह्मास्त्र बुकमध्ये लई भारी क्वेश्चन आहे, मला सोडवता येतं. व्हेरी गुड, बहुत अच्छे. चला पुढे जाऊया, बघूया, प्रत्येकाने लक्ष द्या इकडे. आता 2023 मध्ये असा एक प्रश्न विचारलेला आहे तुम्हाला. मी सो हे सर्व लिमिट, लिमिटबद्दल पूर्ण सांगितलंय. लास्ट लेक्चरमध्ये आपण लिमिटचे प्रत्येक मॅक्झिमम क्वेश्चन बघितले होते आणि त्यामधले वापरले जाणारे शॉर्टकट तुम्ही पाहिले होते, ते आज पण आपण वापरणार. तुम्हाला हे सांगू इच्छितो की लिमिट चॅप्टरवर डिपेंडेंट हा continuity चॅप्टर आहे. ज्यांना लिमिट समजलं असेल त्यांना हे continuity पण समजणारच आहे. फक्त स्टार्टिंगचा जो कन्सेप्ट आहे आता मी सांगितलं तोच कन्सेप्ट इथे वापरायचा आहे आणि नंतर लिमिट काढताना लिमिटचे सर्व फॉर्म्युले आपण इथे यूज करणार. ठीक आहे, चला पुढे जाऊया. इथे बघा गिवन एक फंक्शन आहे, फंक्शन आहे. आता हे जे फंक्शन आहे त्यामध्ये एक्स बरोबर 0 हे दिलंय असेल तर फंक्शनची व्हॅल्यू ए आणि एक्स लेस देन 0 असेल तर फंक्शनची व्हॅल्यू ए. एक्स लेस देन 0 म्हणजेच x is not equal to 0. इथे आहे एक्स 0 पेक्षा जास्त असेल तर x is not equal to 0, तर त्याची किंमत हे असेल. आता आपल्याला सांगितलंय की आता हे आहे फंक्शन आणि continuity म्हणजे कंटिन्युअस आहे. क्वेश्चन अपूर्ण आहे इथे, गिवन फंक्शन इज कंटिन्युअस राहिलं इथे. अजून पाहिजे तर हा प्रश्न रिपीट झाला होता. असं is continuous at x zero then the value of k. इथे आपल्याला एक प्रश्न is continuous at x is equal to 0 find a, असा एक प्रश्न आहे. Find a, a is how much. Now this is complete question. कसं करायचं बघा, कैसे करना है. देखो सर ने क्या सिखाया कि लिमिट निकालना बेटा, limit x tend to, x tend to क्या लेंगे, यहाँ पर देखो 0 पे ब्रेकिंग पॉइंट है और फंक्शन, और यहाँ पर फंक्शन की value f x, only f x, x की वैल्यू क्या है देखो, एक्स की वैल्यू 0 है, एक्स की वैल्यू 0 है. अब एफ जीरो मतलब क्या है, जब एक्स 0 था उसमें फंक्शन की वैल्यू क्या थी एक्स, एफ एक्स की value a, a limit x tend to 0 f x, f x क्या है देखो, ये दोनों में से कोई भी ले सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि दोनों x is not equal to 0। 1 minus cos four x upon x square. अब क्या हमको एक ही वैल्यू निकालनी है. देखो क्वेश्चन कभी का है 2023 का, 2023 का प्रश्न है, 2023 का क्वेश्चन है बच्चों. तो अभी यहाँ पर क्या आपको ये लिमिट से फॉर्मूला याद है? डू यू रिमेम्बर? क्या तुम्हें याद है लिमिट्स के फॉर्मूले? All my dears, all my dears, अरे मेरे लल्लो जिगर के चलो, क्या तुम्हें शॉर्टकट याद है या भूल गए? देखो बच्चों मैंने एक शॉर्टकट दिया हुआ है आपके लिए, 1 minus cos p x upon x square, x tend to 0 का लिमिट पी स्क्वायर अपॉन 2 होता है। इस कॉस और एक्स के बीच में जो नंबर है, इस एक्स के साथ जो नंबर है पी, उसका स्क्वायर करो अपॉन में 2 करो और आपको आंसर आ जाएगा। यस माय डियर, देखो यहाँ पर इसका डायरेक्ट शॉर्टकट है लिमिट का, ये कॉस के बाद जो ये x है उस x के साथ जो नंबर है p, इसका स्क्वायर करो, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन अपॉन टू करो, ये इक्वल टू एट, ये लिमिट सॉल्व हो गया। इसका फॉर्मूला था कौन सा, अरे ये वाला one minus cos p x upon x square, यहाँ एक्स है यहाँ एक्स स्क्वायर है, वन माइनस कॉस है, आंसर ये लिमिट और सब हट जाएगा। ये पी है तो पी का स्क्वायर अपॉन टू आएगा, पी का स्क्वायर अपॉन टू आएगा, पी का जो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन अपॉन टू आएगा, सिक्सटीन अपॉन टू एट हो जाएगा। तो भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए थे आए थे, अरे कब आए थे, कब आए थे, दो हजार तेईस में आए थे। क्या कर लोगे, अरे कर लोगे कि नहीं? <sighs> आपके इधर बारिश आ रही है क्या? नहीं, मुंबई में बारिश बिल्कुल नहीं है, गर्मी से हाल बेहाल है। <laughs> महाराष्ट्र के बहुत सारे रीजन में बारिश हो रही है, I know. तो देखा, आपको समझ में आया what is the concept of continuity. अगर कंटिन्यूअस दिया है तो आप डायरेक्ट फंक्शन की लिमिट को फंक्शन की वैल्यू से इक्वेट करेंगे और आंसर निकालेंगे। एग्जैक्टली ये स्टेप है, इसके बाद आपको सिर्फ लिमिट निकालना है। ओके, समझ में आ रहा है क्या? समझ में आ रहा है? आता काही मुलं सांगतायत लाईन प्लेन मध्ये कुठे कोणता फॉर्म्युला वापरला आहे दोन हजार तेवीस पीवायक्यू मध्ये, तेच कळत नाहीये। तर आमच्या कोर्समधलं, कोर्समध्ये जो हमारे क्रैश कोर्स में बच्चे हैं उनके लिए सिर्फ एक ही चैप्टर बचा है, लाइन एंड प्लेन। बाकी सब हो गए। इलेवेंथ के कुछ चैप्टर है जो मैंने स्टार्ट किए हुए हैं वो खत्म हो जाएंगे। तो उन बच्चों को बता दूं जो क्रैश कोर्स वाले, ऑलरेडी मेरा अभी एक लेक्चर हुआ, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाया इलेवेंथ का मैंने क्रैश कोर्स में। अभी साढ़े छः बजे पैरेलल में जब मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ तो मिथिलेश सर जो है साढ़े छः से आठ बजे तक ये लाइन प्लेन का लेक्चर नंबर वन पढ़ा रहे हैं ऐप के ऊपर, और फिर साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक ये लेक्चर नंबर टू आएगा। मतलब दो लेक्चर लाइन प्लेन के आज हमारे होने वाले कोर्स में। तो जो बच्चे क्रैश कोर्स के हैं या टॉपर्स प्लस या प्रो वाले हैं वो जरूर वहां पर जाके देखें, वो यूट्यूब के लेक्चर से निकल जाएं, वो वहां पर जाके करें, लाइन प्लेन करें, वो ज़्यादा जरूरी है। ये लेक्चर बाद में भी देख सकते हैं। जो हमारे क्रैश कोर्स के बच्चे नहीं वो यूट्यूब के ये लेक्चर देखते रहो, आपके लिए लाइन प्लेन का लेक्चर यहीं पर आएगा। ओके, कल के बाद आएगा, कल के बाद लाइन प्लेन यहाँ पर आएगा, ठीक है। चलो, तो ये इस तरह से हो गया दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन। आपको जानकर हैरानी होगी कि भाई ये जो क्वेश्चन है दो हज़ार तेईस में दो हज़ार बाईस में बार बार हाँ रिपीट हुआ है, बहुत बार, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है my dear, most repeated question है। देखो यही क्वेश्चन वापस से आया, यही क्वेश्चन आया वापस से दो हज़ार तेईस में नौ मई को आया, रिपीट हो गया रे दादा, कभी हुआ, बीच का ये हटा दिया, हटा दिया, हटा दिया, अभी यहाँ पर के दे दिया, कांस्टेंट के, क्वेश्चन का टाइप देखो वैसे ही है। दो हज़ार तेईस के नौ मई को आया और यही क्वेश्चन बारह मई को पूछा था दो हज़ार तेईस में। आपको जानकर हैरानी होगी कि यही क्वेश्चन, यही क्वेश्चन my dear, यही क्वेश्चन दो हज़ार बाईस में ऐसा क्वेश्चन था, यार लिया नहीं इन लोगों ने, चलो कोई बात नहीं। तो जो भी है क्वेश्चन बदल बदल के आ रहा है, देखेंगे देखेंगे, मैं सब बताने वाला हूं। अब ये क्वेश्चन भी वैसे ही होने वाला है, कैसे होने वाला है? अब देखो यहां पर इक्वल टू नहीं है, इक्वल टू नहीं है, तो जब भी इक्वल टू नहीं होगा तो हम लोगों को क्या करना है, दो लिमिट होती है, left hand limit, right hand limit. देखो क्वेश्चन वही है 2023 का, ओके। देखो यहाँ पर क्या था, इक्वल टू है तो वो फंक्शन की वैल्यू देता है, और ये और ये दोनों जो है ये क्या दे देंगे हमको, ये कोई भी एक लिमिट ले लो सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर दो जने इक्वल ये है, बट ये वैल्यू डायरेक्ट पता नहीं है, ये ग्रेटर देन जीरो है यानी कि प्लस वाला है पॉजिटिव, ये लेस देन जीरो मतलब निगेटिव वाला है। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट लेते हैं, मतलब दो बार लिमिट लेते हैं। Limit x tend to zero, यहाँ जीरो है इसलिए, और ये होगा limit x tend to zero, दो बार लिमिट लिया। फिर करना क्या है, पहले वाले लिमिट में पहला फंक्शन, ये फंक्शन पहले लिमिट में, दोनों का आप क्या करोगे, लिमिट ले लोगे और अपॉन एक्स स्क्वायर। दूसरे वाला लिमिट में ये root x upon root sixteen plus root x minus four, ये। अब इसको दोनों का दो लिमिट करो, जो भी हमने लिमिट चैप्टर में किया है वो करेंगे, ओके, और सॉल्व करो, आपको आंसर आ जाएगा। सर इसका लिमिट तो बहुत इजी है, कैसे, one minus cos k x upon x square, one minus cos p x upon x square, ये पी स्क्वायर अपॉन टू। बार बार देखो लिमिट चैप्टर के क्वेश्चन भी इसके ऊपर बेस्ड थे, continuity में भी इस पे बेस्ड है, ओके। तो ये क्या हो जाएगा, देखो k, k square upon two, पर हमको के की वैल्यू ही निकालनी है, तो ये देखा। अब आपको मैंने लिमिट्स के अंदर एल एच रूल सिखाया था, L hospital rule, L hospital rule. वो रूल क्या कहता है, वो रूल कहता है कि भाई लिमिट सॉल्व करने के लिए ऊपर वाले का डेरिवेटिव ऊपर, नीचे का डेरिवेटिव नीचे लो, या तो फिर इसको हम कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करके इलेवेंथ के मेथड से करेंगे, या तो ऊपर का डेरिवेटिव ऊपर, रूट एक्स का derivative one upon two root x, yes, और नीचे ये रूट है, रूट का derivative one upon two root, क्या है रूट में, sixteen plus root x, minus four का डेरिवेटिव जीरो, ये रूट के अंदर एक्स के बदले कुछ और था उसको वापस डेरिवेटिव, सिक्सटीन का जीरो रूट एक्स का one upon two root x, ये आ गया। अब इसका लिमिट निकालना है, लिमिट कैसे निकालेंगे, one upon two root x cancel, ध्यान से देखना, ये के स्क्वायर अपॉन टू है, ये जो था ये वन अपॉन वन अपॉन ये ऊपर जाएगा, लिमिट एक्स की जगह जीरो डाल दो, ये पहले तो ऊपर गया समझो, limit x tend to zero two root sixteen plus root x, अभी एक्स की जगह जीरो लिखो, आपको आंसर मिलेगा। देखो के स्क्वायर अपॉन टू, ये टू, एक्स की जगह जीरो, जीरो का square root zero, zero plus sixteen, sixteen, sixteen का square root eight, eight, k square is equal to two eight जा सिक्सटीन, एक मिनट रुक जाओ। हाँ क्या ना चाहिए, four two minus one three, eight to जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू। ओ कुछ गड़बड़ हुआ क्या, रुको देखते हैं एक मिनट। इसका पी के square upon two, root x का derivative one upon two root x, root one upon two root sixteen plus root x, sixteen का जीरो, रूट एक्स का one upon two root x minus का जीरो, एक्स की जगह जीरो रखना, one upon one upon one upon, अरे यहाँ पर फोर है, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट मैंने एट लिख दिया, ये फोर है, वही मैं बोला कुछ गड़बड़ हो रहा है, स्क्वायर रूट आना चाहिए ना। देखो यहाँ पर सिक्सटीन का स्क्वायर रूट मैंने एट लिख दिया था गलती से, फोर टू जा एट और ये टू गया तो sixteen, k is equal to plus minus four. देखो कोई है क्या? Yes, option A is correct. क्या आपको समझ में आ रहा है बच्चों? यस माय डियर। देखो बहुत इंटरेस्टिंग है, ये क्वेश्चन दो हज़ार तेईस में था, यहाँ पर हमें L H L R H L करके मतलब दोनों का लिमिट लेना पड़ा, इक्वल नहीं है। और सिमिलर क्वेश्चन दो हज़ार तेईस में था, यहाँ पर ये, ये तीन जन थे, तो ये ए निकालना है ना, और ये फंक्शन की वैल्यू, आप किसी एक का लिमिट निकालोगे तो भी आंसर आएगा, आप इसका भी लिमिट निकालोगे ना वही आंसर आएगा। देखो यहाँ पर हमने किया दोनों का आंसर कितना है, देखो इसका आंसर कितना है, इसका आंसर, इसका आंसर किया तो कितना आ रहा है, है ना, ये टू तो यहाँ से टू फोर ज़ा एट आ रहा है, देखो ये इसको छोड़ दो, एट आ रहा है ना, इसका आंसर कितना आ रहा है, एट आ रहा है। देखो अगर ये क्वेश्चन में देखते हैं हम तो इसका आंसर तो समझो जो भी था वो, इसका सॉल्व किया तो एट आ रहा है, देखो आंसर एट आ रहा है, ए की वैल्यू एट, इसकी भी वैल्यू एट, इसकी भी वैल्यू एट। तो ये दो हज़ार तेईस के रिपीटेड क्वेश्चन थे। अभी दो हज़ार बाईस में एकदम ध्यान से देखना बच्चों, अभी ये बताता हूँ पहले, रुको, ये थ्री ब्रेकिंग पॉइंट्स वाले क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं अपने पास। अभी आपको लिमिट का जो फंक्शन क्वेश्चन पता है स्टार्टिंग के फॉर्मूले, वो कंसेप्ट हम यूज करेंगे फिर से। दो हज़ार बाईस में एक क्वेश्चन था, स्टार्टिंग के ही पहले पेपर के दिन आया था। क्या कहता था वो है कि भाई इस तरह से कोई एक फंक्शन है बच्चों ये, और बोलता है x is not equal to zero, मतलब इसका हमें लिमिट लेना है। जब भी x is not equal to zero का लिमिट, और ये कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस है मतलब limit x tend to zero जो फंक्शन का लिमिट है, continuous at then f zero, जो फंक्शन का लिमिट है फंक्शन की वैल्यू को सेम होगा। क्यों सेम है? क्योंकि ये कंटिन्यूअस है। जब भी कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होता है उस फंक्शन का लिमिट उस फंक्शन की वैल्यू जीरो पे एफ एक्स का, जैसे ये एफ एक्स होता है, अब ये बोलता है एक्स जीरो है तो एक्स की जगह जीरो का, तो एफ जीरो उस फंक्शन की वैल्यू होती है। हमें बोला एफ जीरो कितना होगा, एफ जीरो निकालना है, ये लिमिट है एक्स टेन टू जीरो है। ये फंक्शन क्या है, देखो फंक्शन, फंक्शन है e raise to x square और माइनस कॉस एक्स है।
अपॉन में एक्स स्क्वायर है। देखो आपको तरीके बताता हूँ इसको सॉल्व करने का एक बेसिक तरीका है, या तो आप एल एच रूल से करो, ऊपर वाले का डेरिवेटिव ऊपर, नीचे वाले का डेरिवेटिव नीचे, लिमिट्स में सिखाया था वैसे, या तो एक तरीका है माइनस वन प्लस वन कर दो और अपॉन में जो एक्स स्क्वायर है इसको भी दे दो और इसको भी दे दो, दो टुकड़े कर दिया हमने माइनस वन प्लस वन करके ऐसे। ओके, अब इसको सॉल्व करो। देखो ये इसका फॉर्मूला होता है a raise to x minus one upon x, इसका लिमिट होता है log a one minus cos p x upon x square, इसका लिमिट होता है पी स्क्वायर अपॉन टू। ये याद रखना है। देखो ये बच्चा 2022 का क्वेश्चन है, तो ये कैसे आएगा, देखो e raise to x square minus one upon x square, ये सेम सेम होना चाहिए, ए के पावर में जो है वो नीचे भी होना चाहिए। ये जो ए है उसका लॉग लेते हैं, यहाँ पर ये जो ई है उसका लॉग लेंगे, लिमिट हट जाएगा, लिमिट लिया तो फॉर्मूला लग गया, प्लस इसका डायरेक्ट फॉर्मूला, कॉस के साथ कुछ नहीं है तो वन है, पी की वैल्यू वन है तो one square one upon two आ गया। लॉग ई क्या होता है, log e one plus half, log e हमेशा half plus one three by two, answer three by two देखो सी है। एकदम शॉर्ट तरीका हो गया, इलेवेंथ का फॉर्मूला लगाया, छोटे में हो गया, माइनस वन और प्लस वन किया हो गया। लेकिन इसको आप एल हॉस्पिटल से कर सकते हो, बट उसमें दो बार डेरिवेटिव करना पड़ेगा। पहली बार डेरिवेटिव करोगे तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स आएगा और एक्स की जगह जीरो रखेंगे तो जीरो हो रहा है, दो बार डेरिवेटिव लेना पड़ता है। तो सबसे अच्छा ये अच्छा है, ठीक है। हाँ मयूरेश ले सकते हो, आ जाओ कोर्स में। टॉपर्स प्लस ले लूँ क्या? बिल्कुल ले सकते हो, आपके लिए टाइम है पीसीएम वालों के लिए, जिसका पंद्रह सोलह तारीख को एग्जाम लगेगा, सत्रह तारीख को उसको तो एक महीना मिलेगा पढ़ने, है ना। चल मेरे दोस्त, अभी आपको ये समझ में आएगा कैसे करना है। क्वेश्चन देखो किस तरह से लेवल वाले क्वेश्चन एकदम एक से एक, कभी के लेटेस्ट क्वेश्चन है। आओ चलो ब्रेकिंग पॉइंट देखते हैं। Yes my dear, breaking point देखेंगे। देखो लिमिट चैप्टर की तैयारी अच्छे से करो, खाली फंक्शन में कंसेप्ट है, स्टार्टिंग अगर आ गया तो बाद में लिमिट ही निकालना है। देखो एक ऐसा क्वेश्चन जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, यस my dear MRQ है। What is MRQ? Most repeated question. भाई देखो ये 2023 में 13 मई को पूछा गया था question, sine a x upon x plus three two x plus seven, और ये तीन तीन फंक्शन है, एक दो तीन, और इसमें बोला है कि यहाँ पर एक अननोन वैल्यू ए है, यहाँ पर एक अननोन वैल्यू बी है, ए बी, तो two a plus three b कितना होगा? तेरा मे दो, दोन हजार तेवीस ला विचारलेला प्रश्न। आता तसंच एक प्रश्न आहे, एट ऑगस्ट दोन हजार बावीस ला विचारला होता, सारखाच प्रश्न आहे, तोच प्रश्न आहे, रिपीट झाला होता। इथे काय विचारलंय बघा, यहाँ क्या पूछा है, अरे बाप रे क्वेश्चन इनकम्प्लीट है क्या? If the function f x is continuous on the, sir ये क्वेश्चन 2022 में देखो, फंक्शन में इन, continuity में इनकम्प्लीट है।
देखो यहाँ पर ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, sine x upon x, x plus y, देखो ये बिल्कुल सेम है, एकदम सेम है। यहाँ पर two A plus three B पूछा था, यहाँ पर एक लाइन रह गई है, मैं बताता हूँ क्या है। यहाँ पर भी ए और बी अननोन ने पूछा क्या है, two A plus three B है क्या, हाँ वैसे ही है, देखो वही है, लगता है वही पूछा है, two A plus three B रहेगा। देखो ten twelve minus ten minus twelve ten twelve, हाँ ये भी वही है लगता है, इसने भी two A plus three B पूछा होगा। ओके अभी देखते हैं क्या है। अभी यही क्वेश्चन मैं बताना चाहूंगा, दो बार ही है और है क्या, नहीं है, चलो दो बार 2022 में 2023 में रिपीट हुआ था। तो भाई करना कैसे, आओ चलो बताता हूँ। ये क्वेश्चन देख लो, sine x upon x ये टू एक्स परसेंट है ना, 2022 में 8 अगस्त का है। चलो देखो कैसे करना है एकदम। यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि जब भी तीन फंक्शन होंगे तो इसका ब्रेकिंग पॉइंट होता है बेटा, इसका क्या होता है देखो ये माइनस, देखो इस तरह से नंबर लाइन पे ध्यान दो, zero one two minus one minus two, यहाँ पर कुछ ब्रेकिंग पॉइंट होती है बच्चों, माइनस टू से जीरो, फिर जीरो से वन, जीरो पे ब्रेक हो गया, किस पे ब्रेक हुआ, जीरो पे, जीरो पे ब्रेक हुआ। फिर देखो जीरो से वन और वन से टू, तो ये वन पे ब्रेक हो गया, तो ये वन पे ब्रेक हो गया। हाँ, दिखाओ कहाँ पर है 2022 में, अच्छा seven A plus B plus one, दो हजार बाईस का है ना, हाँ एक seven A plus B plus one, seven A plus B plus one is equal to how much. ये क्वेश्चन देखो 2022 था, उसमें अलग पूछा है, ठीक है, ये नहीं पूछा है, मतलब समझ रहे हो। 2023 में वही क्वेश्चन पूछ के बोलता है two A plus three B कितना, और 2022 में वही क्वेश्चन देके बोलता है seven A plus B plus one कितना। तो एक्चुअल में अगर आपको ए और बी की वैल्यू पता चलती है सेम क्वेश्चन में तो आप कर लोगे, है कि नहीं। चलो हम देखते हैं इसमें कैसे होगा। तो यहाँ पर दो दो ब्रेकिंग पॉइंट है बच्चों, इस क्वेश्चन में दो बार करेंगे। देखो जब ये जीरो है ना तो इसका और इसका, इन दोनों का लिमिट लेने का, देखो एकदम इंटरेस्टिंग है। एक्स टेन टू क्या होगा, ये जीरो है तो जीरो, और ये क्या है देखो sine A x upon x plus three, ये देखो इसका और इसका लिमिट लेने का, limit x tend to zero. देखो ये जीरो किसका किसका है, इधर है ब्रेकिंग, ये जीरो के लिए ये वाला फंक्शन, ये जीरो के लिए ये वाला फंक्शन, डायरेक्ट करने का, ज्यादा लिखने का नहीं। ये हो गया, ये पहला पार्ट हो गया at x is equal to zero, zero पे चेक किया। अभी हम दूसरा पार्ट करेंगे, ये वन पे चेक करेंगे, वन पे, तो at x is equal to one. अब वन के लिए भी दो लिमिट लेंगे, वन पे देखो यहाँ पर ये है और यहाँ पर ये है, ओके, तो लिमिट एक्स टेन टू अब वन करने का, one, x tend to one, two x plus seven, ध्यान देना बच्चों, इज इक्वल टू लिमिट इसका भी limit x tend to one करना है, वन, ये वन ब्रेकिंग पॉइंट है ना, इससे पहचानते हैं एक्स टेन टू वन, और ये है root x square plus eight और माइनस बी। अब आप दोनों को सॉल्व करो, यहां से आपको ए मिल जाएगा और यहां से आपको ये बी मिल जाएगा।
ए और बी दोनों मिलेगा, उसकी वैल्यू यहाँ रखना two a plus three b में आपका आंसर आ जाएगा बच्चों। देखो एकदम, देखो एक्स की जगह जीरो रखना, तो आपको फॉर्मूला पता है ना, नहीं पता है क्या? देखो मैंने आपको बताया था कि साइन के एक्स अपॉन एक्स, इसका लिमिट के होता है, लिमिट, तो लिमिट अंदर गया sine a x upon x, इसका लिमिट डायरेक्ट ए आएगा फॉर्मूले से, लिमिट के फॉर्मूले से, प्लस थ्री का लिमिट तो थ्री रहेगा। अब ये लिमिट एक्स की जगह डायरेक्ट जीरो रख सकते हैं, two into zero zero plus seven है ना, zero plus seven seven, three वहां गया, seven minus three four, a four आ गया। अब ऐसे इधर सॉल्व करो, एक्स की जगह डायरेक्ट वन रख सकते हैं, जब अपॉन नहीं होता डायरेक्ट रख सकते हैं। टू एक्स की जगह वन रखो, two into one two, two plus seven nine हो गया। अब एक्स की जगह डायरेक्ट वन रखो, one one square one, one plus eight nine, nine का square root three, three minus b, okay minus b इधर आया प्लस बी। अच्छा यहाँ पर देखो दो दो आंसर हो सकते हैं ना, स्क्वायर रूट है, नाइन का स्क्वायर रूट, यहाँ पर जो एक्स है कौन सा था, रूट, ये रूट वाले में एक्स की वैल्यू देखो वन और टू के बीच में है। एक मिनट है, ये हमें बी निकालना है, ए और बी दिया है, देखो यहाँ पर ए और बी का जो डोमेन है एक्स इज कंटिन्यूस, ये भी नहीं दिया, चलो देखते हैं क्या आ रहा है, देखते हैं। चलो b is equal to three minus nine, b is equal to minus six आ गया। देखो यहाँ स्क्वायर रूट जब ले रहे हैं ना, प्लस माइनस आंसर आना चाहिए, तो भी जो आ रहा है कोई बात नहीं, ए फोर और बी माइनस सिक्स आया, अगर सीधा सीधा पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं तो ये क्या आया, माइनस सिक्स आया। देखते हैं आंसर क्या आता है। ओके अभी हमको क्या पूछा है, देखो बच्चों यहाँ पर हमको पूछा है two a plus three b, two into a three into b, two four जा एट, थ्री सिक्स जा एटीन, तो माइनस टेन, माइनस टेन कहाँ है, बी, तो ये आंसर आ गया। अगर समझो मैं इसको नाइन का स्क्वायर रूट माइनस थ्री लूंगा तो ये आंसर क्या आएगा, minus three minus twelve, b की वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ जाएगा। देखो देख रहे हैं खाली, बी की value minus twelve, minus twelve three जा माइनस थर्टी सिक्स, तो ये आंसर रेंज के बाहर चला जाएगा, नहीं आएगा। यहाँ पर बी की एक्स की दो दो वैल्यू आएगी, plus three minus three, plus three ले रहे तो माइनस टेन जो ऑप्शन में है, माइनस थ्री लेंगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, बीस से भी ज्यादा, वो ऑप्शन में नहीं है, ये सही है, ये बी आंसर सही है इसका, समझ में आ रहा है? यस माय डियर, विनय भी पूछ रहा है can anyone tell best channel for chemistry for mht cet? Yes बेटा, ऑल अबाउट केमिस्ट्री चैनल है, सोविन सर का यूट्यूब चैनल है, रोज लेक्चर होता है। यस बेटा, देखो यहाँ पर जयेश भी बता रहा है, अच्छे से करो।
मानव लिख रहा है मैं टॉपर स्क्रैच कोर्स से हूँ, पहले पेस में था, कुछ नहीं समझ रहा था, अब सीटी कर रहा हूँ, सिर्फ आपकी वजह से हो पाई। यस बेटा हो जाएगा अच्छे से। ओके चला, अभी देखो यही क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन वापस से 2022 में पहले भी आया था सेम, लेकिन पूछा है seven A plus B plus one, most repeated question है। तो यहां पर देखो ए और बी कितना आया था पीछे से, ए और बी कितना था, A four B minus six, A four B minus six, ये वैल्यू रखो seven A four B minus six plus one twenty eight, seven into four twenty eight minus six plus one. कुछ गड़बड़ है क्या? क्वेश्चन सही है क्या? इसका ऑप्शन सही है क्या? देखो ऑप्शन वही क्वेश्चन जो था, कितना होगा देखो twenty eight minus six, twenty two plus one twenty three. अच्छा क्वेश्चन बदली है क्या? ओ क्वेश्चन बदली है, थोड़ा क्वेश्चन बदल दिया है बच्चों, यहाँ पर ए और बी सेम नहीं आएगा, क्वेश्चन को इन लोगों ने बदल दिया है। क्या बदला है देखो, यहाँ पर sine A x upon x plus three था, यहाँ भी है जीरो, यहाँ पर देखो टू एक्स प्लस सेवन है, यहाँ पर एक्स प्लस फाइव कर दिया है, देखो बदल गया है। 2023 में टू एक्स प्लस सेवन था, 2022 में एक्स प्लस फाइव था, 2023 में ये सेम था। अभी देखो मैं डायरेक्ट बताता हूँ, डायरेक्ट कैसे करने का, direct limit, direct direct limit. पहले ये जीरो पे देखूंगा डायरेक्ट, तो इसका लिमिट होगा a a plus three direct, हाँ, और इसका लिमिट होगा यहाँ पर जीरो पे zero plus five five, a is equal to five minus three two. Direct कर रहा हूँ, देखो कैसे किया, इन दोनों की लिमिट को मैच कर दिया डायरेक्ट। अभी दूसरा, अभी इन दोनों की लिमिट को डायरेक्ट मैच करेंगे, सेकेंड और थर्ड को, समझो मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ, इन दोनों की लिमिट को डायरेक्ट मैच करेंगे, इसका लिमिट करेंगे, अच्छा ये वन है, x tend to one, one पे देख रहे हैं, पहले क्या देखा था जीरो पे, एक्स जीरो रखना था, अभी वन रखना है, वन प्लस फाइव सिक्स, यहाँ पर वन रखेंगे, one square one, one plus eight nine, nine का square root three, eight plus nine का three, three minus b, minus b इधर है plus b, three minus six minus three. अब हमको क्या पूछा है देखो, सेवन ए, ए टू है, b minus three plus one, seven two जा fourteen minus three plus one, fourteen minus three eleven plus one twelve. देखो वही क्वेश्चन था, बदल बदल के पूछ रहा है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, आना चाहिए आपको भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक है। तेजस लिख रहा है मैं आपके जैसा बनना चाहता हूं, मतलब आपके जैसा मैं समझा नहीं, मतलब टीचर बनना चाहते हो कि डेडिकेटेड बनना चाहते हो, कंटिन्यूअस काम करने वाला व्यक्ति बनना चाहते हो, लगातार बार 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 मेहनत करने वाला व्यक्ति बनना चाहते हो, या क्या बनना चाहते हो? ठीक है, अपूर्व क्रिएशन परेशान है, देखो बेचारे ने कहीं क्लास ज्वाइन किया है ऑनलाइन और वहाँ कुछ नहीं पढ़ाया जा रहा है। यहाँ हम लोग कितना पढ़ा रहे हैं मालूम है। अभी मेरा लेक्चर हुआ चार से साढ़े पाँच, मैंने ट्रीगो क्लास इलेवेंथ का ट्रीगो टू पढ़ा है क्रैश कोर्स में। ओनली मैथ्स की बात कर रहा हूँ। इतने ज़्यादा लेक्चर्स हो रहे हैं ना क्योंकि हमको रिवीजन बहुत करवाना है। फिर अभी साढ़े छः से आठ बजे तक क्लास है लाइन प्लेन का, और फिर साढ़े नौ से ग्यारह। अब वो बच्चे सोचो कितना ज़्यादा हमारे साथ सीख रहे हैं। अभी कल भी ये तीन लेक्चर होंगे, फिर हमारा सिलेबस खत्म होने वाला है, खाली लाइन प्लेन बचा है क्रैश कोर्स में। ये लाइन प्लेन अभी खत्म हो जाएगा, कल खत्म हो जाएगा। चार लेक्चर लेंगे, तीन या चार लेक्चर अच्छे से पूरा कराएंगे। और मैथ्स इलेवेंथ का भी सब खत्म होने आया, दो तीन चैप्टर ही बचा है, तो परसों तक सब हो सकता है वाइंड अप हो जाए, सत्रह या अठारह तक। फिर उसके बाद रिवीजन एंड एवरीथिंग, बच्चों को टाइम, महा मैराथन, जेई के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन यूट्यूब पर भी आएगा, टेंशन मत लो, यूट्यूब पर भी आएगा। ओके ठीक है, मजा आएगा। अभी देखो कुछ और क्वेश्चन हम करेंगे, एक मॉड वाला क्वेश्चन करें। ए आ जाओ मेरे साथियों, आ जाओ मेरे साथियों, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन की कैटेगरी में और भी कुछ क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, जहां कहीं भी हो। बघा बघा बघा, दोन हजार तेवीस, दोन हजार बावीसचा प्रश्न आहे मुलांनो, दादांनो, सहा ऑगस्ट दोन हजार बावीस। एकदम ध्यान से देखना बच्चों, एकदम एकदम ध्यान से देखना। दो हजार बाईस में ये क्वेश्चन आया था, x minus four upon mod x minus four plus a, a plus b, x minus four upon mod x minus four plus b, x greater than four, x equal to four, x is less than four. Continuous है, हमको बोला कि भाई ए और बी की वैल्यू क्या होगी बताओ। क्वेश्चन को ध्यान से देख लो पहले, क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले, ओके क्वेश्चन को ध्यान से देखो पहले, क्वेश्चन को ध्यान से देखो, क्वेश्चन को देखें अभी एकदम देखो। अभी ये दो हज़ार बाईस का था, अभी सेम क्वेश्चन देखोगे दो हज़ार बाईस के दस अगस्त को आया, दो हज़ार बाईस में ही दो बार रिपीट हो गया। दो हज़ार बाईस के दस तारीख को यही क्वेश्चन आया, दो हज़ार बाईस के छह अगस्त को यही क्वेश्चन आया। एक ही क्वेश्चन दो हज़ार बाईस में दो बार आया, और जिसने दो हज़ार बाईस का ये क्वेश्चन किया होगा उसको यही क्वेश्चन दो हज़ार तेईस में आ गया। मॉड वाला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, गौर फरमाइएगा क्वेश्चन पे। यस my dear, वही क्वेश्चन बार बार देखो, हजार बार देखो, ये देखने की चीज है हमारी दिलरुबा जानियो। ठीक है, ये क्वेश्चन है, मैंने क्या कर दिया रे, ये क्वेश्चन है। चलो इस कंटिन्यूअस, ये क्वेश्चन है, थोड़ा आगे पीछे कर दिया है। क्वेश्चन को देखो, अरे पीछे तो देखो, अरे सर पीछे किधर देखना, अरे इधर। दोन हजार तेवीस दहा मेला विचारलंय प्रश्न, पण फरक काय दोन्ही मध्ये? फरक हेच आहे, इथे एक्स मायनस थ्री आणि त्याखाली मॉड मध्ये एक्स मायनस थ्री आहे, इथे एक्स मायनस थ्री मॉड मध्ये आहे, त्याखाली एक्स मायनस थ्री आहे, इथे थ्री ब्रेकिंग पॉइंट दिलेला आहे। हाच प्रश्न तेवीस मध्ये होता, तोच प्रश्न दोन हजार बावीस ला होता, तोच प्रश्न तुम्ही बघता येईल तुम्हाला, तोच प्रश्न इथे दोन हजार बावीस ला होता, फक्त थ्रीच्या ऐवजी फोर दिलं होतं आणि दहा ऑगस्टला होतं, तेच प्रश्न आपल्याला सहा ऑगस्टला पण दिलं होतं। छह अगस्त को भी दिया गया था रे बाबू, ए बचुआ, ए भैया, अरे कहाँ रह गए, आओ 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 इधर आओ। So this is most repeated question. Mod वाले क्वेश्चन डर लगता है सर, मॉड वाले क्वेश्चन से ही तो डर लगता है। कुन्नू परेशान झालाय, कुन्नूला टाइम आउट दिलं, तू गप्प शांतीने लेक्चर बघ ना, टाइम आउट दिलं तर ठीक आहे ना, कशाला कमेंटवर कमेंट करतोय। ओके, पीसीबी वालों का क्वेश्चन पीसीएम में रिपीट होता है क्या? हाँ, फिजिक्स और केमिस्ट्री का रिपीट वैसे ही क्वेश्चन आ सकते हैं। मितेश लिखता है पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, तो कहाँ मन लग रहा है? ओके ओके ओके, मितेश को पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि इश्क में नींद उड़ जाती है, लोग कहते हैं कि इश्क में नींद उड़ जाती है, अरे कोई हमसे भी तो इश्क करो, हमें नींद बहुत आती है, हमें नींद बहुत आती है। तो भैया ये जो चीजें हैं इनको छोड़ दो, पढ़ाई पे ध्यान लगाओ और नींद मत आने दो। ओके, अब देखो ये क्वेश्चन है, कौन सा करूं बताओ, 2022 वाला करके दिखाऊं कि 2023, क्योंकि दोनों में सेम ही है। 2023 में 3 है, 2022 में 4 है। चलो चैट में बोलो, कोई एक ही बताऊंगा, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो। सांग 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 भोलानाथ पाऊस पडेल काय। आता बघा, कुछ तो दर्द हुआ होगा आसमान में, अरे ऊपर वाले को कुछ तो दर्द हुआ होगा, जरूर हुआ होगा। क्यों? क्योंकि यूं ही अप्रैल के महीने में बारिश हुआ नहीं करती, और महाराष्ट्र में बहुत सारे जिले में अप्रैल के महीने में बारिश हो रही है, तो कुछ तो बात जरूर हुई है। बड़ा दर्द है रे तेरे सीने में, आसमान का सीना चीर के बारिश हो रही है मार्च और अप्रैल के महीने में, मार्च और अप्रैल के महीने में। ठीक है, मैं 2023 और 2022 कह दो।
2023, क्या बात, एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन करना चाहते हो, लेकिन एक वादा करो, मैं 2023 वाला कराता हूं, 24 वाला खुद से सेम सेम करोगे, खुद से करोगे, ठीक है। चला चलो 2023 का करते हैं। देखो यहां पर बच्चों जैसे कि आपको पता है ये तीन जन है, ओके, ये इक्वल है, ये फंक्शन की वैल्यू है, तो पहले इसका और इसका, ये दो जन को पकड़ो, इसका लिमिट, इसका लिमिट, अच्छा ये टेन टू क्या रहेगा, ये थ्री है, थ्री, हाँ थ्री, 2022 वाले में फोर, और ये वाला फंक्शन लेना है x minus three, x minus three का मॉड प्लस ए। क्या लग रहा है, बहुत सिंपल होगा कि बहुत हार्ड होगा? फिर इसका लिमिट और ए प्लस बी, ये हो गया फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट। अभी ये दोनों को लेने का, इसका लिमिट ए प्लस बी और इसका लिमिट ले लो। क्या लग रहा है, बहुत इजी होगा कि बहुत हार्ड होगा? बहुत इजी है, अरे बहुत इजी है भाई। हाँ, दोन हजार तेवीस चेच क्वेश्चन येतील का? नाही रे दादा, फौजी गेमिंग बदलून येईल। दोन हजार एकवीस, बावीस, तेवीस कलेक्टिव्ह स्टडी कर, त्या मधूनच रँडमली इकडून तिकडून कुठून तरी प्रश्न बदलून देतील ते। प्रॅक्टिससाठी पूर्ण ब्रह्मास्त्र सॉल्व करून घे। देखो बच्चों ये देखा हमने, इसको इसके साथ लिया, इन दोनों को साथ में, इन दोनों को साथ में, इन दोनों का लिमिट, इन दोनों का लिमिट, ए और बी की वैल्यू पता करनी है कि भाई अगर ये कंटिन्यूअस है तो यहाँ पर बोला है ए माइनस बी कितना होगा। देखो बदल दिया, ए माइनस बी कितना होगा पूछा, तो देखो सॉल्व कैसे करते हैं। अब यहाँ पर देखो ये वाला कब लिमिट है, ये जब x की वैल्यू थ्री से छोटी होगी, x की वैल्यू थ्री से छोटी होगी तो ये है, ये क्या है, x की वैल्यू थ्री से छोटी। चलो तीन से छोटा कोई नंबर बोलो, कोई भी नंबर बोलो, एक दोन तीन चार, गणपतीचा जय जयकार, बरोबर है। अभी तीन से छोटा, x is less than three, three से छोटा कोई नंबर लो, समझो टू ले लिया, वन भी ले सकते, कोई भी नंबर ले लो टू। चलो x अगर <clears throat> टू ले लिया, समझो थ्री से छोटा बोला है ना, x की जगह अगर मैं टू ले लेता हूं तो रफ में देखो, रफ में क्या आएगा, उधर मत लिखो। <clears throat> X की जगह अगर मैं थ्री से छोटा कोई नंबर लेता हूँ, टू या तो वन, समझो टू लेता हूँ, two minus three minus one, two minus three minus one, but नीचे वाला तो मॉड में है, सॉल्व करेंगे, ऊपर माइनस वन नीचे माइनस वन का मॉड प्लस वन माइनस वन आया, मतलब इसका लिमिट माइनस वन आने वाला है। अगर x की वैल्यू वन करोगे तो भी, क्योंकि <clears throat> ऊपर नीचे तो सेम है, अगर x की वैल्यू थ्री से छोटी होगी तो ये निगेटिव आएगा, जो आएगा वही ये भी आएगा, बट ये मॉड की वजह से प्लस हो जाएगा। मॉड एक ऐसी मशीन होती है अंदर माइनस वाले टर्म को प्लस कर देती है, ऊपर वही आएगा, जैसे ऊपर माइनस टू आया, अगर वन रखेंगे one minus three minus two, तो नीचे one minus three minus two का मॉड, तो मा-, ऊपर माइनस टू नीचे माइनस टू का मॉड, ऊपर माइनस टू माइनस टू का मॉड प्लस हो जाएगा, कट किया तो माइनस वन आएगा। तो ये कंसेप्ट है, ये निगेटिव ही आएगा।
ये आ गया प्लस ए। अच्छा इसका लिमिट लेंगे, जहां भी एक्स है थ्री रख दो, तो एक्स तो है ही नहीं, तो ये ए प्लस बी। अब देखो ए ए कट, बी की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन, बी कितना है माइनस वन। देखो माइनस वन आंसर है क्या, नहीं रे बाबा, इधर ए माइनस बी पूछा है, बी नहीं पूछा है, ए माइनस बी। अभी सेम वे से यहाँ करो, x tend to three a plus b, जहां भी एक्स से थ्री रखो तो ये ए प्लस बी, एक्स तो है ही नहीं, कोई बात नहीं। अब एक्स टेन टू थ्री, ये वाला जो क्या है देखो, ये वाला जब एक्स की वैल्यू थ्री से ज्यादा होगा तो ये, यानी यहां पर क्या है, एक्स थ्री से बड़ा है। कोई भी रफ में एक वैल्यू रख के देखो, थ्री से बड़ा कौन है, थ्री से बड़ा फोर फाइव है, चलो फोर रख के देखते हैं, थ्री से बड़ा। यहां पर अगर फोर रखा, four minus three upon four minus three, क्या आएगा, फोर माइनस थ्री, वन का मॉड अपॉन वन, वन का mod one upon one plus one आया, तो ये इसका लिमिट क्या है, इसका plus one plus b, plus क्यों आया, क्योंकि एक्स की वैल्यू थ्री से ज्यादा है ना, तो फोर या फाइव रखेगा तो five minus three two, two upon two one ही आएगा, कुछ भी रखोगे, सिक्स रखोगे तो भी। अब देखो ये b b cut, a is equal to one, खत्म, ए आ गया बी आ गया। पूछा क्या है देख, ए माइनस बी, क्या पूछा बच्चा, ए माइनस बी, ए कितना है वन, माइनस बी कितना है minus one, one minus minus plus one two, two आया, आंसर क्या है डी, डी। देखो यहाँ खुशी लिखती है बी इज आंसर, बी कहां से आया जीरो, पगली खुशी है। एन एम कदम, आहे मी सुंदर, तुम्हाला काय माहित, तुम्ही आलात का माझ्या घरी? अच्छा कोणतरी विचारलंय का एन एन एम कदम तुला दिसायला कशी आहे, सुंदर आहे की नाही? चॅटमध्ये सांगून दाखवते, आहे मी सुंदर। ओमकार क्रैश कोर्स में है, स्वागत है बेटा। श्री कृष्णा बेटा, दादा तू काय लिहितोय? कोणा दुसऱ्याच्या घरी जाऊन मुक्काम करायला कशाला जातोय? तुझ्या घरी कोण आला तर मुक्काम करायला, तू दुसऱ्याच्या घरी जातोय। इसको देखो ब्लॉक करू, लड़का लड़की को गलत लिख रहा है। शिवम कदम लिहितोय, किती शिकवता सर, थोडा आराम करा की, आताच क्रॅश कोर्स मधील किती शिकवलं, कमाल आहे तुमची। अफान शेख लिखते हैं, यू आर ग्रेट सर, मैं फर्स्ट टाइम लाइव आई हूँ, लाइव में इतने फालतू मैसेज करते हैं बच्चे, अरे बाप रे, देखो नाम खराब हो रहा है। जो भी बच्चे हैं ना, अभी क्या है ना, देखो अफान क्या है मालूम है कि बच्चे है ना बोर्ड एग्जाम दे दे के थक गए, परेशान हो गए पढ़ पढ़ के, तो लाइव में थोड़ा ढूंढते रहते हैं कोई मिल जाए, कुछ मजा आ जाए, थोड़ा इंटरेस्ट।
<laughs> ब्रह्मास्त्र बुक की ई बुक ना आशीष हमारे dinesh sir ऐप से ले सकते हो बेटा, ठीक है। चला आता पुढे जाऊया। अजून प्रश्न आहे? येस, अजून प्रश्न आहे बघा। अभी देखो यहाँ पर डिसकंटिन्यूस, डिसकंटिन्यूटीज की बात करेंगे। The number of discontinuities of the greatest integer function f x, ये minus seven upon two two hundred, ये क्वेश्चन है बच्चों नाइन्थ में 2023 का क्वेश्चन है माय डियर, 23 का क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, ये पूछा गया था। <clears throat> ओके, एकदम एकदम प्रत्येकाने लक्ष द्या इकडे, ज्यांना सिरियसली अभ्यास करायचा आहे त्यांनी इथे लक्ष द्या। ओके, आता असंच एक ग्रेटेस्ट इंटीजरचा क्वेश्चन अजून होता 2023 मध्ये। आता हा शेवट आहे, लेक्चर संपणार आहे, लक्ष द्या इकडे। 2023 मध्ये अजून एक प्रश्न होता ग्रेटेस्ट इंटीजर की f x is greatest integer dot cos two x minus one two pi, तर हे डिसकंटिन्यूअस कधी असेल? देखो बहुत सारे बच्चों को ग्रेटेस्ट इंटीजर का पन-, पता ही नहीं मतलब क्या होता है। ओके, हमारे ऐप के बच्चों को तो पता है, कई बार बता चुका हूं, बट आप लोग भी ध्यान से देखो, मैं बताता हूं आपको कैसे होगा। देखो बच्चों, ये greatest integer function, greatest integer function मतलब क्या है, एकदम ध्यान से देखिएगा। इसको बोलते हैं जी आई एफ, जी आई एफ। इसको इस तरह से ब्रैकेट में डिनोट करते हैं एक्स। इसको सॉल्व कैसे करते हैं, जैसे कि समझो यहां पर है 2.5, या है 3.7, या है 4.9। अब इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाएगी, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, नंबर लाइन होता है बच्चों 0 1 2 3 4 5 इस तरह से। अब ये नंबर लाइन में क्या होता है, समझो 2.5 कहां पर है, 2 1 2 3 4, समझो ये 2.5 यहाँ है, तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर, इंटीजर का मतलब होता है जो पॉइंट में नहीं होता, इंटीजर मतलब जो पॉइंट में नहीं होता है, इंटीजर मतलब जो नंबर्स होते हैं एक दोन तीन चार पाच सहा सात आठ, हे इंटीजर असतात। आणि जर तुम्हाला म्हटलं 3.8 हे इंटीजर नाहीये, 7.9 इंटीजर नाहीये, 5 इंटीजर आहे, 3 इंटीजर आहे, मायनस टू इंटीजर आहे, माइनस टू पॉइंट सेवन इंटीजर नहीं है। जो भी पॉइंट में होगा बच्चों वो इंटीजर नहीं होता है, और जो पॉइंट में नहीं है वो इंटीजर होता है। आपने पहले बताया, यस, मैं हर बार बताने की कोशिश करता हूं। ओके, अब होता क्या है देखो, पीछे तो देखो 2.5 होगा ना, तो इसके पीछे कौन है 2, तो ये 2.5 का आंसर 2 आएगा। 3.7 है, 3 पॉइंट देखो 1 2 ऐसे 7 यहाँ पर है 3.7, तो इसका आंसर क्या आएगा, इसके पीछे देखो क्या है 3, तो एक्चुअल में पॉइंट के पहले देखने का 3, पॉइंट के पहले देखो 2, पॉइंट के पहले क्या है 4। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर मतलब उसके बॉय बाद का पॉइंट हटा देने का। बट अगर कुछ निगेटिव है तो क्या होगा, समझो minus one point nine, minus two point seven, तो क्या होगा? तो देखो minus one point nine, minus one, minus two, minus one point nine इधर आएगा, ये इधर। अब इसके पीछे देखोगे, पीछे देखने का माइनस टू, यहां पर क्या था, पॉइंट के पहले टू था, टू आया, पॉइंट के पहले थ्री था, थ्री आया, पॉइंट के पहले फोर था, फोर आया, प्लस में होता है, माइनस में नहीं होता। पॉइंट के पहले माइनस वन है तो माइनस वन के और पीछे माइनस टू रहेगा, उसके और एक पहले माइनस टू, पॉइंट के पहले माइनस टू है, माइनस टू के और उधर क्या होगा, माइनस थ्री। सो ये होता है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब बात आती है continuity चैप्टर की। continuity, कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस कोई भी फंक्शन है, f x is discontinuous at greatest integer function. जो भी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होते हैं वहां पर जो हमारा फंक्शन हमेशा डिसकंटिन्यूअस होता है, ये याद रखना है। हमारा फंक्शन हमेशा डिसकंटिन्यूअस होगा, कहां पर होगा? जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होंगे वहां पर डिसकंटिन्यूअस होगा। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? हमारा फंक्शन डिसकंटिन्यूअस कभी होगा? जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होगा तो हमारा फंक्शन क्या होगा? डिसकंटिन्यूअस होगा। हाँ, अब देखो यहां पर एक क्वेश्चन है बच्चों कि एकदम ध्यान, द फंक्शन एफ एक्स यहां पर इस तरह से ग्रेट, ये जी आई एफ है, जी जी एफ नहीं है रे, जी आई एफ है, जी एफ दिमाग में कचरा भर के रखे, जी आई एफ है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, और ये इनटू कॉस, ये क्या होगा? ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, ये कहां पर होगा? डिसकंटिन्यूअस कब होगा? तो भाई ये जो होता है ना, ये जितने भी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, जितने भी इंटीजर्स होते हैं, एट ऑल इंटीजर्स, ये लिखना था कि जितने भी इंटीजर्स होते हैं उस पे ये डिसकंटिन्यूअस होगा। इंटीजर मतलब ये zero one two three four five six seven, उस पे ये डिसकंटिन्यूअस होगा। वन, ओ, एक मिनट, ये पेन बोल रहा है यार, बस करो मत पढ़ाओ, लेकिन हम पढ़ाएंगे। एक मिनट, समझो ये 1.2 है तो इस पे कंटिन्यूअस होगा, 2.7 है कंटिन्यूअस होगा, माइनस थ्री पॉइंट एट है कंटिन्यूअस होगा, बट समझो 3 है तो डिसकंटिन्यूअस। अगर समझो कि माइनस फाइव है तो डिसकंटिन्यूअस। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट में जो नहीं है, जो इंटीजर है, जो इंटीजर है वहां डिसकंटिन्यूअस होगा। देखो अब ये क्वेश्चन में ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, अब ये कहां पे डिसकंटिन्यूअस होगा, कहां पे? All irrational number, no x, all integer point, every rational, all integer point. यही मैं बता रहा था, ये कंसेप्ट है, थ्योरेटिकल कंसेप्ट है कि हर एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन ऐसा जो भी होता है वो सभी के सभी इंटीजर पॉइंट्स पे डिसकंटिन्यूअस होता है। 2023 का सिंपल क्वेश्चन था, 10 सेकंड में कर लेगा अगर बच्चे को कंसेप्ट पता है तो, बच्चे को कंसेप्ट नहीं पता है तो वो तुक्का मारेगा। समझ में आ रहा है?
ओके, पेन भी थक गया उसे सोने। अभी देखते हैं बी होगा ना, बी नहीं होगा रे। डिसकंटिन्यूअस कब होगा? जब भी ऐसे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है उसमें जितने इंटीजर पॉइंट होते हैं। अभी देखिए एक क्वेश्चन और था 2023 में, ओके ओके, एक क्वेश्चन और था, देखिए 2023 का ही क्वेश्चन है, बिल्कुल अलग आया है बिल्कुल। ये कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस पूछता है कि भाई द नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटीज, कितनी डिसकंटिन्यूटीज होगी of the greatest integer function. देख फिर से जीआईएफ है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, तो ये इंटीजर्स पे डिसकंटिन्यूअस होगा। कहाँ पे होगा देखो, ये minus seven point two, minus seven point two मतलब माइनस साढ़े तीन, और ये है सौ, और यहाँ पर ये ऐसा ब्रैकेट है, ये ऐसा ब्रैकेट का मतलब सौ को नहीं लेना है और इसको भी नहीं लेना, इसके बीच के नंबर्स को लेना है। इनके बीच में क्या इंटीजर आएंगे, नंबर लाइन याद करो। देखो बीच में जीरो आता है, one two three four and dot dot dot, last में नाइन्टी नाइन आएगा और डॉट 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 हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ से अगर मैंने चालू किया यहाँ तक तो ये minus one, minus two, minus three और ये, तो अभी कितने पॉइंट ऐसे हैं जो इंटीजर्स है, क्योंकि अभी मैंने आपको क्या समझाया बेटा कि डिसकंटिन्यूटी पूछा, डिसकंटिन्यूअस कब होगा, कितने पॉइंट्स पर होगा। यहाँ पर मैंने बताया कि जितने इंटीजर पॉइंट्स होते हैं जो बिना पॉइंट के होते हैं उस पर डिसकंटिन्यूअस होता है। 2023 के दूसरा क्वेश्चन, अब देखो इन कितने डिसकंटिन्यूटी है, कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस होगा, तो आप इसको गिनोगे कितने जन है, एक दो तीन चार, ऐसे गिनना 99 तक। तो सिंपली जीरो से 99 तक काउंट करोगे तो कितने लोग हो गए, एक से 99 और जीरो हंड्रेड लोग हो गए, हंड्रेड। और यहाँ से ये कितने लोग हो गए, एक दो तीन, तीन लोग हो गए। टोटल मिलाए तो कितने हो गए, एक सौ तीन, एक सौ तीन, एक सौ तीन ऐसे पॉइंट है, इन हर पॉइंट पे वो डिसकंटिन्यूअस होगा। भाई कंसेप्ट देखो नया है, ओके। कृष्णा वापस आया है। सर जी आज मेरा पांच चैप्टर चैप्टर खत्म हो गया है, सिर्फ मैथ्स टू ही बचा है, नाइनटीन अप्रैल तक सारे बैकलॉग खत्म। और सर महामैराथन कब से स्टार्ट होगा टॉपर्स प्लस में, और कोई टिप्स दीजिए बेटा। बहुत अच्छा, अच्छे से करो बेटा, टॉपर्स प्लस के स्टूडेंट हो, लेकिन आप पैसा क्यों भेजते रहते हो, मत भेजा करो। ओके, दो सौ रुपया भेज दिया कृष्णा ने, सुपर चैट। चलो कोई बात नहीं बेटा। आप देखो जो हम लोग का फिजिक्स और केमिस्ट्री का महामैराथन सत्रह तारीख से चालू हो रहा है, और जो मैथ्स का महामैराथन होगा वो तेईस तारीख से चालू होने वाला है, क्योंकि अभी पीसीबी वालों को पहले हेल्प करने वाले हूँ। पीसीबी और पीसीएम पेपर सेम होगा क्या इस बार? नहीं रे, थोड़ा थोड़ा बदलता है रे, फिजिक्स केमिस्ट्री के क्वेश्चन सिमिलर टाइप के होंगे, एनालिसिस जरूर करना। आंसर डी आया है सर, हाँ डी सही है, एक सौ तीन, यस।
ठीक है, समझ में आ रहा है क्या? अर्शद लिखता है 2025 की बैच स्टार्ट करो, हो जाएगा बेटा, ये एग्जाम होने दो। फोन पे नहीं है बेटा, दूसरे के फोन पे से कर सकते हैं। माइनस वो ग्रेटेस्ट इंटीजर नहीं लेना है, पॉइंट लेना है बेटा। सौरभ तिवारी बोल रहा है माइनस थ्री पॉइंट फाइव के लिए माइनस फोर, यहाँ पर हमें एक्स की वैल्यू चाहिए। ये ओपन ब्रैकेट है, देखो ओपन ब्रैकेट थ्री टू सेवन, इसका मतलब थ्री और सेवन के बीच का नंबर कौन आता है, फोर फाइव सिक्स, ये तीन आते हैं। तो यहाँ पर माइनस सेवन पॉइंट टू यानी ये साढ़े तीन है, उसके और सौ के बीच में कौन है, ये इन पॉइंट्स पर जो इंटीजर उस पर डिसकंटिन्यूअस होगा। यहाँ पर मॉड एक्स का वैल्यू नहीं पूछा है, ऐसे नहीं पूछा है कि ये कितना होगा, अगर ये पूछता तो माइनस फोर आता, ये पूछता तो हमको इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर का वैल्यू नहीं पूछा है, हमको क्या पूछा है कि ये जो माइनस सेवन पॉइंट टू है, साढ़े तीन और सौ, साढ़े तीन और सौ, उसके बीच में कितने ऐसे पॉइंट्स है जिसपे ये डिसकंटिन्यूअस होगा। तो ये इनको इंटीजर्स बोलते हैं, इंटीजर्स पूर्णांक संख्या, पूर्णांक संख्या। तो ये इंटीजर गिनने का, समझ में आ रहा है, खत्म। तो इस तरह से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन है। ओके, अलग अलग कंटिन्यूअस, continuity नाम का जो चैप्टर है, लिमिट के ही सारे कंसेप्ट यहाँ पर यूज होंगे, जो अलग थे मॉड वाला क्वेश्चन, डिसकंटिन्यूअस, मैक्सिमम 2023 और 22 के क्वेश्चन मैंने लेके सारे टाइप्स आपको बताए हैं, इनको जरूर फॉलो करो। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन दिया है। तेईस तारीख से बच्चों, तेईस अप्रैल से हमारे यूट्यूब चैनल पर जेई मेंस में से जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आ सकते हैं सिटी में, उनकी सीरीज चालू हो रही है। तो आप लोग यूट्यूब के लेक्चर जरूर देखिएगा, है ना। ऐप के भी सभी बच्चों को लेना है। मनोज राजपूत पूछ रहे हैं अभी टॉपर्स प्लस ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। ओके, गोविंद पवार लिखते तुम्ही खूप मस्त शिकवता, thank you बेटा। ओके, जगदीश लिखते हैं मैंने दूसरे के फोन से ऑर्डर किया था, हेल्पलाइन पे कांटेक्ट कर बेटा, अभी तुझे हेल्प करेंगे, हमारा जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है हेल्पलाइन है। ओके, तो यहाँ पर देखो हमारा ये continuity चैप्टर हो गया, लिमिट हो गया, क्या क्या हो गया, complex number, limit, continuity. Okay, अभी मैं फंक्शन और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लूंगा तो खत्म हो जाएगा, ठीक है। चला सेशन को लाइक करके जाना, जो लोग नए बच्चे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी सभी दोस्तों में शेयर करो यार। और जो हमारे कोर्स में अभी भी आना चाहते हैं, क्रैश कोर्स वगैरह ओपन है, आप क्रैश कोर्स या टॉपर्स प्लस में आ सकते हैं। बुक का ऑर्डर हमने बंद कर दिया, ब्रह्मास्त्र बुक अब नहीं मिलेगी ऑनलाइन वेबसाइट पे, आउट ऑफ स्टॉक हमने कर दिया है, क्योंकि वो पहुंचने को सात आठ दिन लगते हैं और एग्जाम है उसके बाद। किसी को अभी भी ब्रह्मास्त्र बुक चाहिए होगा तो हमारे मुंबई के मलाड का जो सेंटर है वहां से डायरेक्टली आके ले सकते हैं, या तो फिर छत्रपति संभाजी नगर यानी औरंगाबाद से मुकेश सर के गोडाउन से डायरेक्ट वहां से ले सकते हैं, ठीक है। चलो bye bye everyone, take care everyone. ऐसे चैनल पे बने रहें। और सत्ताईस अप्रैल को जिसकी सीटी की डेट है भाई होने वाला है वो, जो आपके हॉल टिकट पे एग्जाम डेट आया है वो ये। ऐप का नाम क्या है, कविता पूछ रही है बेटा, ऐप का नाम है dinesh sir, ऐप है ना, गूगल प्ले स्टोर में जाओ, dinesh sir डालो, हमारा ऐप आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी देख सकते हैं। सो बाय बाय एवरीवन।